आज जो के बजट का प्रापधान किया गया है स्वास के लिए 2144 करण रुपए के बजट का प्रापधान किया गया बाईस नए आई टी आई शुरू किये जाएंगे जो युवाओं को न सिर्फ अप्रशिक्षित करेंगे बलकि उनके आगे के बविश्च को भी उज्वल बनाने के ल जो प्रापधान तै हुए हैं उनको धरातल पर उतारने के लिए सरकार किस तरह से काम करेगी और ये जो बजट तै किया गया है ये प्रदेश के लिए इतकारी सिद्धों प्रदेश की विकास की जुगति है उसे बढ़ाने में कारगर सिद्धों इसके लिए भी यहाँ पर लगातार प्रयास सरकार की तरव से किये जाते रहेंगे और जो प्रावदान इस बजट में किये गए हैं उसमें न सिर्फ अगर बजट पर ध्यान दे तो जुआओं मैलाओं व्यापारियों किसानों तक को ध्यान में रखा गया है बलके इस बजट से प्रदेश के विकास के और तेजी से चलाए जाने के लिए भी प्रयास नजर आता है और बजट के दस बड़ी बाते हम आपको बता रहे हैं कुल बजट जो 35,000 करोड का रहा उस बजट से जोड़ी 10 बड़ी बाते हम आपको बता रहे हैं 16 फीसदी बजट पिछली बार से बढ़ा कर यहां प्रस्तुत किया गया फसल भीमा योजना के लिए 2000 करोड चुकि एक कृषी प्रधानता मध्यप्रदेश में जो अब तक बनी हुई है और कृषी आधारित क्षेत्र है बड़ा ग्रामिन क्षेत्र बड़ा है वहां किसान जो अन्नों उगाते हैं उन्हें कई बार मौसम की मार जेलनी पड़ती है कई बार अलग अलग कारणों से उनके साथ जो दुरगटनाएं होती हैं उसका जो नुकसान है उसकी भरपाई के लिए फसल भीमा योजना किसानों के लिए बड़ी कारगर बड़ी राहत देने वाली अब तक सावित होती आई है और ऐसे में उसका जो बजट है वो 2000 करोड क के नस्दीक जाकर उसके दुरुपियोग के बजाए उसका सदुपियोग के जाने के लिए प्रेजित किया जाता रहा है और साथ ही रेल पर योजनाओं को भी गती दिये जाने के लिए वित्तमंत्री ने इस बजट में प्रावधान किया है प्रदेश में प्रतिविक्ति आ आएक का जो समय अभी अगले चार से पात साल का सरकार के कारिकाल का बचा है उसमें आगे ही से और बढ़ाय जाने का भी दावा उन्होंने पेश किया और इस बार जो पिछले बजट के मुकाबले बजट में 16 फीसदी इजाफा किया गया है उसमें प्रतिविक्ति आएक के बंद में भी उन्होंने विस्तार पूर्वग जानकारी दी और अपने सरकार के लक्षे को सपश्ट करते हो उन्होंने कहा कि कौन गुडवत्ता पून बिजली हम प्रोदेश में दे रहे हैं सौर उर्जा परियोजना का भी विस्तार हो रहा है और इसका एक उतारन उन्हों उस पर भी उन्होंने विस्तार पूर्वग जानकारी दी कि वो किस तरह से काम करेगा। प्रवणने ने मार्थी कटिविद्यों के विस्तार से प्रज़श में प्रचली भाव पर वर्ष गोजाए 24 अगरी मनुमान अनुसार कटिवधी आए 142,525 रुपई यहे हैं उन्हों लेकिन है कि वर्ष गोजाए 34 में प्रचली आए 14,65 रुपई यह थी जो बढ़कर जारा गुना हो गए जारा दूर रहे हैं अन्य कक्षा के बच्चों के लिए परिवान ज्योस्ता लागू की गई है सिर्व राई इसको लिग्यालर के लिए तो जारा आए 143 में प्रांटी